नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं फ्रेंड अबाउट शेयर मार्केट के बारे में। फ्रेंड, जहां डिस्कशन करेंगे अबाउट Nifty के बारे में कि Nifty का सपोर्ट है कहां पर, रेजिस्टेंस कहां पर है, कहां तक गिरकर जा सकता है, प्लस फ्रेंड कुछ स्टॉक्स को भी कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड फ्रेंड, स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, सबको ये बात पता होगा कि महात्मा गांधी जयंती कल है, इस कारण से कल हमारा शेयर मार्केट बंद रहेगा। ये फ्रेंड NSE के वेबसाइट में अवेलेबल डेटा आप उसको भी उससे भी वैलिडेट कर सकते हो। तो कल बंद रहेगा मार्केट सेकेंड अक्टूबर को। एंड फ्रेंड उसके अलावा नवंबर में फिर नेक्स्ट छुट्टी जो रहेगा वो नवंबर में रहेगा, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड कोई भी ऑप्शन फ्यूचर में ट्रेड इनिशिएट करने से पहले जरूर ध्यान दीजिएगा कि कल का दिन छुट्टी रहेगा एंड परसों के दिन आपको हो सकता है कुछ अच्छा बड़ा रिएक्शन देखने को मिल जाए, तो कोई भी ट्रेड इनिशिएट करने से पहले इस चीज को जरूर ध्यान दीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, यहाँ पर फ्रेंड आज के दिन में भी Nifty में दबाव देखने को मिल रहा है, अहम सपोर्ट के पास करीब पहुंच गया, 46 पॉइंट्स का गिरावट देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर। एंड फ्रेंड विक्स को चेक करेंगे तो विक्स को चेक कीजिएगा तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी 12.47 है, ढाई percent, two point four six percent यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। कल के दिन में यहीं पर देख सकते हैं विक्स में सवा सात परसेंट, सात परसेंट ज्यादा का उछाल देखने को मिला था। रीजन क्या था? कंफ्यूजन था मार्केट में, फी रिवीजन को लेकर के, electoral bond को लेकर के, एंड प्लस निकेई मार्केट, बहुत सारे कंफ्यूजन थे एंड इस कारण से मार्केट में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली एंड विक्स हमारा सात परसेंट चढ़ गया। आज यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड सब कुछ धीरे धीरे अब शांत हो रहा है, तो इस चीज को जरूर ध्यान दीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, Nifty 50 के स्टॉक्स को चेक करेंगे तो फ्रेंड सबसे पहले चीज जानने की बात है कि कौन स्टॉक कितना कंट्रीब्यूट करता है। तो HDFC bank 11.34% contribute करता है, सबसे ज्यादा वेटेज है। रिलायंस 8.64% है, ICICI bank 7.74, Infosys 5.82 and ITC 4.16। यानी कि फ्रेंड Nifty को कौन गिरा रहा है? साफ दिख रहा है फ्रेंड कि एचडीएफसी बैंक गिरा रहा है, रिलायंस गिरा रहा है, आईटीसी गिराने की कोशिश आज कर रहे हैं। उसमें भी फ्रेंड ये बहुत ज्यादा गिरे हुए नहीं है, लेकिन फिर भी गिरावट है यहाँ पर। अब है फ्रेंड कौन बचा रहा है, तो इन्फोसिस बचाने की अकेली कोशिश कर रहा है। तब ये देखने वाली बात है फ्रेंड कि यहाँ से अगर रिवर्सल जरा भी आया रिलायंस की तरफ, एचडीएफसी बैंक की तरफ से, तो मार्केट तुरंत में यहाँ से उछल जाएगा, यहाँ से रिवर्सल आपको देखने को मिल सकती है। तो इस चीज को जरूर ध्यान दीजिएगा, बहुत ज्यादा गिरावट नहीं है किसी भी स्टॉक्स में। आगे बढ़ते हैं, अब चेक करते हैं सेक्टर वाइज कंट्रीब्यूशन। तो देखिए सेक्टर को चेक कीजिएगा तो देखिए सबसे ज्यादा कौन सेक्टर कंट्रीब्यूट करता है, तो financial services 33% approximately 32.92, IT sector 12.75, oil and gas 11.25, fast moving 8.58 and automobile component 8, 8%। इतना वेटेज है Nifty में इनका। फाइनेंशियल सर्विसेज सबसे ज्यादा है, तो देखिए देखिए फिर ये बीच बीच में ना ये ना ही ये रेड है ना ही ग्रीन है, जरा से यहाँ से उछाल स्टार्ट होगा तो फिर Nifty अपने आप ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद फिर देख सकते हैं सेकंड नंबर पे आपका था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो ऑलरेडी ये ग्रीन साइड में है, देख सकते हैं। Then after that oil and gas जो रहता है ये सबसे ज्यादा आज Nifty को ड्रैग करने की कोशिश कर रहा है। तो फ्रेंड ये देख सकते हैं सेक्टरल पार्ट, आप इसको यहाँ पर वैलिडेट कर सकते हैं। टॉप गेनर्स में देख सकते हैं टेक महिंद्रा लगभग तीन परसेंट का उछाल है, Mahindra Mahindra 1.42, Infosys one, one percent, Bajaj Finserv one percent, Wipro zero point eight. और सबसे ज्यादा गिरावट कहाँ है, तो एशियन पेंट में 2.35, Tata steel 1.90, Bajaj auto 1.50, JSW steel 1.42, Grasim में 1.33% यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड ये तो हो गया पूरा सेक्टर एंड स्टॉक स्पेसिफिक बातें। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, Nifty का चार्ट को चेक करेंगे तो देखिए यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 25,750। अगर ये फ्रेंड टूट जाता है, इसके नीचे क्लोजिंग आता है, मेन है क्लोजिंग, अगर आज के दिन में क्लोजिंग आ जाता है तो आपको फ्रेश यहाँ पर बिकवाली देखने को मिल सकती है। तो इस चीज को जरूर ध्यान दीजिएगा। अभी हम लोग बिल्कुल अपने सपोर्ट के पास ही ट्रेड कर रहे हैं, तो ये यहाँ पर डरने की भी ज्यादा बात नहीं है, बहुत ज्यादा चांसेस फ्रेंड कि आपको यहाँ से रिवर्सल आ जाए। यानी कि रिवर्सल होने का चांसेस क्यों बनता है, उसके पीछे रीजन क्या है फ्रेंड। सबसे पहला चीज डाउ जोन्स को चेक कीजिएगा तो यहाँ पर कल का दिन का क्लोजिंग देख सकते हैं ग्रीन में था, एस एंड पी में ग्रीन क्लोजिंग था एंड नैस्डैक में सबसे ज्यादा यहाँ पर उछाल था, देख सकते हैं ग्रीन क्लोजिंग था, 0.3% का यहाँ पर उछाल के साथ क्लोजिंग हुआ है। तो ग्लोबल सेंटिमेंट पॉजिटिव साइड में है। अगर चेक करेंगे फ्रेंड निके में आज के दिन में तो 750 पॉइंट का उछाल है, लगभग 2% का उछाल है। एंड, uh, देख सकते हैं हैंगसेंग मार्केट बंद है, देन कोस्पी मार्केट बंद है, तो बहुत सारे मार्केट आज के दिन में क्लोज है। तो फ्रेंड बहुत ज्यादा यहाँ पर एशिया मार्केट का भी कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, लेकिन जो भी कंट्रीब्यूशन हो रहा है वो पॉजिटिव साइड में है। निके मार्केट में देख सकते हैं 2% का उछाल है। तो फ्रेंड ये इस कारण से मैं बोल रहा हूँ कि रिवर्सल के संकेत ज्यादा बन रहे हैं। एंड प्लस, uh, डाउ जोन्स का फ्यूचर को चेक कीजिएगा अमेरिका मार्केट में तो 0.08% का ही गिरावट है। तो फ्रेंड बहुत ज्यादा गिरावट कहीं भी नहीं है, तो रिवर्सल आ सकता है। अब फ्रेंड आज के दिन में इतना दबाव के पीछे रीजन क्या है? फ्रेंड दबाव के पीछे एक ही रीजन है, वो है एफआई ने कल अच्छी खासी कल बिकवाली करके गए हैं, 9,791 करोड़ यहाँ पर उन्होंने कैश में बेच कर गए हैं। तो ये एक बहुत बड़ा ये जो रहता है ना सेंटिमेंट को बिगाड़ने का काम किया है। एंड टोटल चेक कीजिएगा तो दो दिनों में लगभग 11,000 करोड़ का उन्होंने सेलिंग किया है एंड उसी के अगेंस्ट में डीआई ने 13,532 करोड़ का बाइंग किया है। तो फ्रेंड एफआई की तरफ से चूंकि यहाँ पर सेलिंग देखने को मिली, इस कारण से मार्केट में थोड़ा दबाव है। अब नेक्स्ट सेशन जब स्टार्ट होगा ना तो बहुत मैटर करेगा। अगर एफआई जरा भी बाइंग करके गए तो यहाँ पर मार्केट में अच्छा खासा रिवर्सल आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, डिस्कस करेंगे about NSE, BSE, CDSL fee revision यहाँ पर हुआ है। कल के दिन में बहुत बड़ी मीटिंग हुई थी एंड यहाँ से फ्रेंड बहुत बड़ा अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं। क्या क्या अपडेट्स है देखिए, यहाँ बताया जा रहा है कि यहाँ FEE Revision ऑलरेडी हो चुका है, आज से लागू हो जाएगा। यहाँ देखिए बताया जा रहा है कैश मार्केट में, अभी कैश मार्केट में जो भी हम लोग ट्रेड करते हैं तो कितना लगेगा फीस, तो 2.97 लगेगा पर lakh of traded value. Equity futures में 1.73 पर लाख ऑफ ट्रेड वैल्यू रहेगा। इक्विटी ऑप्शन में 35.03, 35 रुपया 3 पैसा लगेगा पर लाख ऑफ ट्रेड वैल्यू। उसी तरह से करेंसी फ्यूचर में 35 पैसा, 35 पैसा लगेगा, करेंसी ऑप्शन में थर्टी वन रुपीज टेन पैसा। उसी तरह से BSE का भी यहाँ दिया गया, आप उसको यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, ये जो FEE Revision हो रहा है BSE, NSE के एंड CDSL की तरफ से किसे बेनिफिट मिलेगा? तो फ्रेंड बेनिफिट तो BSE, NSE दोनों को मिलने ही वाला है, CDSL को भी मिलेगा, लेकिन फ्रेंड क्लाइंट्स को भी मिलने वाला है। बिकॉज देखिए यहाँ बताया जा रहा है, देखिए इसको समझ लेते हैं कि न्यू ट्रांजैक्शन रेट जो रहेगा वो रिप्लेस कर देगा diverse slab based fees currently imposed by various stock exchange according to volume और एक्टिविटी। तो पहले जो था वॉल्यूम और एक्टिविटी के बेस में फीस चार्ज किया जाता था। The older rates allowed brokers and other transaction, uh, members to earn through size और एक्टिविटी। तो पहले साइज और एक्टिविटी के थ्रू वो पैसा कमाते थे based on advantage from the client, which mean इसका मतलब है friend they could benefit from difference between lower transaction charges paid to the exchange because of high trading volumes and charges passed on to client higher in value. तो इस तरीके से वो पैसा कमाते थे। चलिए इसको एग्जांपल के तौर पे समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि एग्जांपल आप मान लीजिए कि broker could charge investors forty nine rupees fifty paisa पर लाख ऑफ प्रीमियम वैल्यू और equity option even when they paid a lower amount of 29.50।
Twenty nine rupees fifty paisa for same transaction because of higher transaction volume. The recent adjustment in rate will cut this advantage among members and promote transparency from end client. तो जो भी एंड क्लाइंट जो है ना उनको ट्रांसपेरेंसी मिलेगा एंड उनको इसका ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। एंड किसे घाटा होगा फ्रेंड, तो ब्रोकरेज फर्म को यहाँ पर घाटा होने वाला है। तो इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। जैसे Zerodha हो गए, आप प्लस फ्रेंड आपका ग्रो हो गया, एंजल वन हो गया, तो इन लोगों को ज्यादा घाटा होगा in comparison to the client. इसके अलावा बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, जैसे कि देखिए बताया जा रहा है कि increased STT on derivatives trading. तो फ्रेंड यहाँ पर जो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स जो रहता है ना वो इंक्रीज कर गया, बढ़ गया on future and option trading and will increase beginning from October first, October first, first October से स्टार्ट हो गया है। STT on future trading will rise from 0.025% to 0.02% while STT on option trading will increase to 0.1%। तो फ्रेंड ये बहुत ही बड़ा अपडेट है एसटीटी को लेकर के। प्लस फ्रेंड बायबैक टैक्सेशन को लेकर के भी अपडेट आ रहा है, because इससे क्या होगा ना कि आपका जो टैक्स स्लैब है ना वो चेंज कर जाएगा अगर आप इसको ध्यान नहीं दीजिएगा तब। मान लीजिए कि आपने किसी बायबैक वाले इवेंट में पार्टिसिपेट किया तो उससे क्या हो जाएगा कि buyback will now be taxed as dividend starting from October first. तो आपसे ये इसमें भी टैक्स लगेगा। This shift the tax burden from companies to shareholder will be taxed according to their personal income tax bracket. तो अगर ऐसा आप ध्यान नहीं दीजिएगा तो पता चला आप डिफरेंट टैक्स, टैक्स ब्रैकेट में चले गए एंड इस कारण से फिर आपको ज्यादा टैक्स लग रहा है। तो इस चीज को जरूर ध्यान दीजिएगा। Previously share back buyback were considered as a tax efficient way for companies to return money to investors. तो फ्रेंड ये भी बहुत ही बड़ा अपडेट है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, अब ये अच्छी चीज है, ये पॉजिटिव अपडेट यहाँ पर आ रहा है that new T plus two bonus shares trading framework. तो बोनस शेयर्स को लेकर के बहुत ही बड़ा अपडेट है फ्रेंड। पहले क्या होता था ना कि बोनस शेयर्स को क्रेडिट होने में, ट्रेडिंग होने में लगभग पंद्रह दिन का टाइम लग जाता था। तब तक पूरे जो भी इन्वेस्टर्स हैं, जो भी ट्रेडर्स हैं, जो भी इसमें पार्टिसिपेट करते थे, वो बहुत ही बड़ा पैनिक वाला सिचुएशन होता था। लेकिन अब क्या है फ्रेंड, ये स्टार्ट करेगी trading within T plus two framework में, यानी कि फ्रेंड रिकॉर्ड डेट से दो दिन के अंतराल में फ्रेंड ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाएगा। एंड that is ये कब से इफेक्टिव है, तो फ्रॉम अक्टूबर फर्स्ट से ये स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड ये बहुत ही बड़ा अपडेट आ रहा है बोनस शेयर्स को लेकर के। ये तो हो गया फीस रिवीजन की बातें, जो कि मार्केट को क्लैरिटी चाहिए था, क्लैरिटी मिल गया। अब फ्रेंड इंपॉर्टेंट और था जिस कारण से नेगेटिविटी फैली थी, वो था कि जो हमारे फिनेंस मिनिस्टर थे उनको लेकर के नेगेटिव न्यूज आया था रिगार्डिंग electoral bond को लेकर के। यहाँ बताया जा रहा है कि निर्मला सीतारमन के खिलाफ एफआईआर पर बाईस अक्टूबर तक अंतरिम रोक जो रहता है लगा दी गई है। electoral bond से जुड़ा मामला था ये। सो फ्रेंड ये एक पॉजिटिव अपडेट आ रहा है। एंड फ्रेंड ये मुद्दा क्या था, जहां बताया जा रहा था कि ये चुनावी बॉन्ड के नाम पर जबरन वसूली के आरोप वाले मामले, मामला था। जहां पर फ्रेंड जबरन वसूला वसूली किया गया था, जो भी जैसे वेदांता हो गई, अलग अलग कंपनीज का नाम बताया गया था, वहां से इनका कहना था कि जबरन वसूली की गई है। एंड इस कारण से फ्रेंड निर्मला सीतारमन, कर्नाटक भाज-, भाजपा प्रमुख बी वाई विजयेंद्र और अन्य से जुड़ी जांच, उनके ऊपर जांच चलने वाला था, उस पर अभी रोक लगा दिया गया। तो फ्रेंड ये एक पॉजिटिव अपडेट आ रहा है। आगे बढ़ते हैं स्टॉक स्पेसिफिक बातें में। तो फ्रेंड सबसे पहला स्टॉक जो हम लोग अभी कवर करेंगे that is integrated industries, 44.92 का भाव चल रहा है, 89.65, 90% स्टॉक क्रैश कर चुका है। तो फ्रेंड ये क्रैश नहीं है, बताना चाहूंगा, यहाँ पर एक प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिल रहा है, because यहाँ पर बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट आज के दिन में हुआ है, that is sub division split हुआ है।
10 equity shares of face value 1 each for every 1 equity shares of face value 10 each। जो करंटली शेयर जो प्रीवियस था उसका फेस वैल्यू 10 था, अब वो चेंज कर जाएगा फ्रेंड 1 में चेंज हो जाएगा, यानी कि फ्रेंड एक शेयर हो जाएगा 10 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। रिकॉर्ड डेट इसका क्या था, तो फर्स्ट अक्टूबर 2024 इसका रिकॉर्ड डेट था, यानी फ्रेंड एक शेयर हो जाएगा 10 शेयर। एंड इस कारण से क्या हुआ फ्रेंड, मान लीजिए आपके पास एक शेयर है, उसका वो कितना क्वांटिटी हो जाएगा, तो 10 शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। भाव जो रहता है उसी रेशियो में गिर गया, फोर्टी थ्री रुपीज फोर्टी पैसा हो गया। एंड यहाँ पर क्या है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू आपका देखिए सेम रहेगा after split and post split, because quantity of shares तो बढ़ रहा है, भाव उसी रेशियो में गिर रहा है। अब फ्रेंड आज के दिन में प्रॉब्लम क्या है कि जो भी इसमें इन्वेस्टेड है उनको अच्छा खासा नुकसान दिखेगा, बिकॉज ये जो स्प्लिट शेयर्स है ना उसको आने में टाइम लगता है। कितना टाइम लगता है, 2 से 3 दिनों का टाइम लगता है। तो फ्रेंड जैसे ही स्प्लिट शेयर्स आएंगे तो जो आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू में ड्रॉप नजर आ रहा है या फिर प्रॉफिट में गिरावट नजर आ रही है या फिर आपका जो लॉस जो रहता है ना वो चूंकि बढ़ गया है, तो उसको देख करके आपको डरना नहीं है, बिकॉज यहाँ पर स्प्लिट शेयर्स अभी, अभी तक आपके डीमैट अकाउंट में आया नहीं है। जैसे ही आएगा फ्रेंड अपने आप ऑटोमेटिकली वो करेक्टेड वैल्यू में चेंज कर जाएगा। तो फ्रेंड ये था अपडेट रिगार्डिंग इंटीग्रेटेड इंडस्ट्रीज, जहां पर आज अच्छा खासा प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिला because of stock split event. अब है फ्रेंड यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट है that is Muthoot finance and Manappuram finance को लेकर के gold financial stock slip post RBI report on gold loan. तो फ्रेंड गोल्ड लोन वाली जो भी कंपनी है उससे आपको थोड़ी अभी दूरी बना के रखनी चाहिए, बिकॉज फ्रेंड यहाँ पर अपडेट आ रहा है कि shares of gold finance company such as Muthoot finance, Manappuram finance were trading in red on Tuesday, October 1st, as Reserve Bank of India on Monday said it has observed several regular irregular practices by gold loan companies. तो फ्रेंड यहाँ पर नेगेटिव अपडेट आ रहा है आरबीआई की तरफ से, ये झटका लग सकता है एंड वो फिर से इसमें जांच कर सकते हैं, इसलिए ये जो भी गोल्ड फाइनेंस कंपनी है ना उनसे आपको थोड़ी दूरी बना करके रखनी चाहिए। सो फ्रेंड मूव करते हैं अगली कंपनी को, जहां देख सकते हैं नाम है टेक महिंद्रा। सोलह सौ बाईस रुपये पंचानवे पैसा, one thousand six twenty two point nine five का भाव चला, two point nine zero percent यहाँ पर उछाल के साथ यहाँ पर ट्रेड चल रहा है फ्रेंड। तो जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है, उसके पीछे रीजन क्या है, वो है friend brokerage update. C S C L S A ने देखिए अपग्रेड किया है एंड यहाँ पर देखिए स्टॉक को उन्होंने क्या बोला है, आउट परफॉर्म फ्रॉम होल्ड। पहले होल्ड रेटिंग था, अभी क्या बोल रहे हैं, आउट परफॉर्म रेटिंग दे रहे हैं। टारगेट प्राइस 1749 का उन्होंने सेट किया है। तो फ्रेंड यहाँ पर चूंकि ब्रोकरेज अपडेट पॉजिटिव साइड में आ रहा है, इस कारण से शेयर में अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है। सो फ्रेंड ये था complete update regarding share market and stock update. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।